नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। रिसेंटली Bihar में 17 लोगों का डेथ हुआ था Lightning की वजह से। तो आज इस वीडियो में हम Lightning के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स समझने की कोशिश करेंगे। Lightning कैसे होता है, India में हॉटस्पॉट्स कौन-कौन सा जहां Lightning अक्सर होते हैं, क्या गवर्नमेंट ऑफ India Lightning को as a natural disaster notify किया है, तो ये सारे पॉइंट्स के ऊपर हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों, Bihar में अलग-अलग एरियाज में पिछले कुछ दिनों में Lightning की वजह से 17 लोगों का डेथ हुआ। 6 डेथ्स रिपोर्ट हुआ था भागलपुर से, 3 वैशाली से और 2 बांका और खगड़िया से। बाकी डेथ्स रिपोर्ट हुआ मधेपुरा, सहरसा, मुंगेर एंड कटिहार से। सारे एटमॉस्फेरिक फिनोमिना में Lightning सबसे डेंजरस एंड मिस्टीरियस है। India में Lightning की वजह से 2000 से लेके 2500 लोग मारे जाते हैं एक साल। वैसे न्यू एटलस ऑफ Lightning के हिसाब से Bihar one of the several hotspots है India में। वैसे कौन-कौन से हॉटस्पॉट्स है India में वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अब दोस्तों Lightning मतलब क्या होता है और ये कैसे होता है? साइंटिफिकली बोला जाएगा तो Lightning एक rapid and massive discharge of electricity in the atmosphere है जो अर्थ की तरफ डायरेक्ट होते हैं। Lightning डिस्चार्जेस बड़े-बड़े मॉइस्चर बियरिंग क्लाउड्स में होता है जो 10 से 12 किलोमीटर तक लंबा रहता है। मतलब देखिए ऐसा क्लाउड्स जिसका हाइट करीब 10 से 12 किलोमीटर, अगर अर्थ सरफेस से बात किया जाए ये जो डिस्टेंस होगा 1 से 2 किलोमीटर। अब ये होता कैसा है मैं आपको सिंपल भाषा में समझाता हूँ। देखिए आप सबको पता है समर सीजन में या फिर धूप की वजह से हमारा अर्थ सरफेस जो है गर्म हो जाते हैं, चाहे वो लैंड सरफेस हो या फिर वाटर सरफेस हो। अब गर्म होने की वजह से क्या होगा, वार्म एयर राइज होगा ऊपर की तरफ। अब ये वार्म एयर में वाटर वेपर भी रहेगा। अब जैसे जैसे ऊपर जाएंगे ये एयर टेम्परेचर कम होगा लैप्स रेट की वजह से। लैप्स रेट तो आपने सुना ही होगा, हाइट के इंक्रीज होने से टेम्परेचर डिक्रीज होते हैं, इसे लैप्स रेट बोलते हैं। तो जैसे जैसे वार्म एयर ऊपर जाएंगे ये कंडेंस होते जाएगा, क्योंकि ऊपर तो ठंडा है ना, तो ये वाटर वेपर कंडेंस होके आइस क्रिस्टल्स बनेंगे, बेसिकली क्लाउड फॉर्मेशन होगा। अब क्लाउड के अंदर क्या होगा दोस्तों, आप सोचिए, क्लाउड के अंदर भी आइस क्रिस्टल्स जो है वो ऊपर की तरफ जाता रहेगा। अब जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वो उतना कंडेंस होके जाएगा, है कि नहीं। जितना कंडेंस होगा उतना उस आइस क्रिस्टल का वेट ज्यादा होगा। अब वेट ज्यादा होने से क्या होगा, आइस क्रिस्टल्स नीचे की तरफ गिरेंगे। मतलब कुछ आइस क्रिस्टल्स ऊपर की तरफ उड़ रहा होगा, कुछ नीचे की तरफ। अब इस वजह से ये क्लाउड के अंदर क्या होगा दोस्तों, आइस क्रिस्टल्स के बीच में कोलिशन होगा। अब आपने बेसिक फिजिक्स में पढ़ा होगा, जब भी दो चीज के बीच में कोलिशन होता है या फिर रबिंग होता है तो क्या होता है, उधर चार्जेस क्रिएट होते हैं।
चार्जेस कुछ इस तरह से क्रिएट होते हैं दोस्तों एक क्लाउड के अंदर कि ऊपर की तरफ पूरा पॉजिटिव चार्जेस रहता है, नीचे की तरफ पूरे नेगेटिव चार्जेस रहते हैं, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो। अब आप ध्यान से सुनिएगा, आपने फिजिक्स में ये भी पढ़ा होगा ना, पॉजिटिव चार्जेस और नेगेटिव चार्जेस के बीच में अट्रैक्शन रहता है, नेगेटिव और नेगेटिव चार्जेस के बीच में रिपल्शन रहता है। Basically unlike poles attract each other, like poles repel each other. इतना क्लियर है। अब आप इस फोटो में देखिए, एक क्लाउड का टॉप पोर्शन में पॉजिटिव चार्जेस एक्यूमुलेटेड रहते हैं, बॉटम पोर्शन में नेगेटिव चार्जेस एक्यूमुलेटेड रहते हैं। तो बेसिकली ये पॉजिटिव चार्ज और ये नेगेटिव चार्ज के बीच में अट्रैक्शन हो सकता है ना, ऑब्वियसली हो सकता है दोस्तों। तो ईथर जो डिस्चार्ज होते हैं इसे आप बोल सकते हो विद इन क्लाउड Lightning या फिर इंट्रा क्लाउड Lightning. आपने अक्सर देखा होगा कि आसमान में क्लाउड्स के अंदर ही Lightning होता है, तो वो Lightning इसी तरह होता है दोस्तों। मतलब क्लाउड के अंदर टॉप पोर्शन में जो पॉजिटिव चार्ज है, नीचे पोर्शन में जो नेगेटिव चार्ज है, उनके बीच में जो डिस्चार्ज हो रहा है। अगला है cloud to ground lightning. This is the most common lightning जिससे सरफेस ऑफ द अर्थ में डिस्ट्रक्शंस होते हैं। जैसे मैंने बोला India में ही एक साल में 2000 से लेके 2500 तक डेथ्स रिपोर्ट होते हैं ये क्लाउड टू ग्राउंड Lightning की वजह से। अब ये कैसे होता है, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो, क्लाउड का जो बॉटम वाला पोर्शन है ये नेगेटिवली चार्ज्ड है और ये सरफेस ऑफ द अर्थ है। अब अर्थ का चार्ज क्या है दोस्तों, हमने ये पढ़ा है कि अर्थ न्यूट्रली चार्ज्ड है, मतलब अर्थ के सरफेस में पॉजिटिव चार्ज भी है, नेगेटिव चार्ज भी है, दोनों मिलकर न्यूट्रल है, ठीक है। नाउ क्लाउड का नीचे वाला पोर्शन नेगेटिवली चार्ज है ना, तो ये नेगेटिव चार्ज और अर्थ के सरफेस में जो नेगेटिव चार्ज है ये आपस में क्या करेंगे, रिपल करेंगे। तो बेसिकली अर्थ के सरफेस में जितना नेगेटिव चार्ज है उसे ये नेगेटिव चार्ज रिपल करेंगे, बाकी बचेगा क्या, पॉजिटिव चार्ज। अब इजी हो गया, इधर पॉजिटिव चार्ज है, इधर नेगेटिव चार्ज है, तो ये नेगेटिव चार्ज इस तरफ फ्लो होगा, बेसिकली फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगा। ये है क्लाउड टू ग्राउंड Lightning. और एक है दोस्तों क्लाउड टू क्लाउड Lightning. ये कैसे होगा, सिंपल सी बात है दोस्तों। मान लीजिए एक क्लाउड इधर है, एक क्लाउड इधर है, एक क्लाउड का नेगेटिव चार्ज इधर है, पॉजिटिव चार्ज इधर है, तो इन दोनों के बीच में डिस्चार्ज होगा। तो बेसिकली क्लाउड से क्लाउड जो डिस्चार्ज होता है उसे आप क्लाउड टू क्लाउड Lightning बोल सकते हो। अब दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जो क्लाउड टू ग्राउंड Lightning है इसका दो टाइप है, एक नेगेटिव दूसरा पॉजिटिव। नेगेटिव मतलब जो मैंने आपको ईथर एक्सप्लेन किया वही जो नेगेटिव चार्ज का डिस्चार्ज होता है अर्थ की तरफ। पॉजिटिव मतलब दोस्तों इस फोटो में आप देख सकते हो इस क्लाउड का टॉप पोर्शन में, बेसिकली टॉप राइट पोर्शन में पॉजिटिव चार्जेस एक्यूमुलेटेड है। जब ये पॉजिटिव चार्जेस अर्थ का नेगेटिव चार्जेस की तरफ अट्रैक्ट होगा ना, तभी डिस्चार्ज होगा। इसे आप positive cloud to ground lightning बोल सकते हो। वैसे दोस्तों दुनिया में जितने Lightning होता है उसका 95% नेगेटिव cloud to ground lightning होता है, ओनली 5% ये कंडीशन होता है। पर ऐसा बोला जाता है ये जो positive cloud to ground lightning है ये काफी खतरनाक है। तो I hope अब तक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम ये चेक करते हैं दोस्तों, एक्चुअली ये जो positive charges and negative charges के बीच में कितने पोटेंशियल डिफरेंस रहता है। देखिए, electrical potential difference between two layers is huge of the order of a billion to 10 billion volts. देखिए मैंने आपको पहले ही बोला था ना, एक क्लाउड का साइज के बारे में 10 से 12 किलोमीटर तक हाइट रहता है। तो एक क्लाउड के अंदर जो चार्ज डिफरेंस रहते हैं वो बहुत ज्यादा रहता है, या फिर क्लाउड और अर्थ के बीच में जो चार्ज डिफरेंस रहते हैं या फिर पोटेंशियल डिफरेंस रहते हैं वो बहुत ज्यादा रहता है, 1 बिलियन से लेके 10 बिलियन वोल्ट्स तक का। देखिए नॉर्मल हाउस होल्ड सप्लाई कितना है, 230 वोल्ट है, इधर 10 बिलियन वोल्ट्स की बात किया जा रहा है। 10 के बाद 1 2 3 4 5 6 7 8 9 वोल्ट्स का पोटेंशियल डिफरेंस है दोस्तों। मतलब जब Lightning होता है वेरी लिटिल टाइम में मैसिव करंट पास होता है of the order of 1 lakh to ये मिलियन एम्पियर्स। अब दोस्तों which areas are lightning prone. देखिए Lightning के बारे में काफी कुछ डिस्कशन हो गया। अब हम ये देखते हैं India में Lightning प्रोन एरियाज कौन-कौन सा है, या फिर आप बोल सकते हो Hotspots कौन-कौन सा है जहां अक्सर Lightning होता है। देखिए रिसेंटली एक एनुअल रिपोर्ट पब्लिश हुआ था Lightning के बारे में by the climate resilient observing systems promotion council, जिसे CROPC बोलते हैं। ये इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के साथ क्लोजली काम करते हैं। इन्होंने एक Lightning एटलस भी बनाया है। बेसिकली एक एक डिस्ट्रिक्ट का वल्नरेबिलिटी लेवल क्या है यह सब इस Lightning एटलस से पता चलेगा, कौन-कौन से एरियाज में सबसे ज्यादा Lightning होने का चांसेस है, ये सब। नाउ इस रिपोर्ट के हिसाब से Madhya Pradesh has reported the largest number of cloud to ground lightning strikes. ठीक है, तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा cloud to ground lightning strikes हुआ है। इसके बाद छत्तीसगढ़ में, फिर महाराष्ट्र में, फिर ओडिशा में, फिर वेस्ट बंगाल में। और भी स्टेट्स है लाइक Bihar, यूपी, कर्नाटका, झारखंड एंड तमिलनाडु। वैसे India में Lightning कॉमन है दोस्तों, वैसे अर्बन सेंटर्स में तो कोई ध्यान नहीं देता है, वो अलग बात है। India में रीसेंट ईयर्स में 1 करोड़ से ज्यादा Lightning स्ट्राइक्स रिकॉर्ड हुआ है। फाइनली दोस्तों, India में Lightning को as a natural disaster classify नहीं किया है, पर गवर्नमेंट की तरफ से काफी सारे एफर्ट्स रहा है दोस्तों, जैसे कि अलग-अलग एरियाज में अर्ली वार्निंग सिस्टम इंस्टॉल किया है, जिसकी वजह से कई सारे लाइफ्स को ऑलरेडी सेव किया है। 96% से ज्यादा Lightning डेथ रूरल एरियाज में होते हैं दोस्तों।
वैसे Lightning प्रोटेक्शन डिवाइसेस इंस्टॉल करने से रूरल एरियाज में जो डेथ हो रहा है उसे हम कम कर सकता है। वैसे Lightning प्रोटेक्शन डिवाइसेस आपने देखा ही होगा, मोबाइल टावर्स के ऊपर रहता है, बड़े-बड़े बिल्डिंग्स के ऊपर इसी तरह रहता है। ये क्या करता है, जब भी Lightning होता है वो चार्जेस को कैप्चर करके सीधा अर्थ कर देते हैं, बेसिकली अर्थ की तरफ उसे बेच के न्यूट्रल कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसे प्रोटेक्शन डिवाइसेस इंस्टॉल करने से काफ़ी सारे मिटिगेशन हो सकता है, पर रूरल एरियाज में अभी तक Lightning प्रोटेक्शन डिवाइसेस का डिप्लॉयमेंट ठीक से नहीं हुआ है, तो इसे हमें फास्ट अप करना पड़ेगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बता दीजिएगा Lightning के बारे में जो मैंने एक्सप्लेन किया आपको ठीक से समझ में आया या नहीं। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.